नमस्कार, Muqabla में आपका स्वागत है। मैं हूं Sanket Upadhyay. एक पूरा हफ्ता बजट सत्र का जो दूसरा भाग था उसमें एक पूरा हफ्ता एक सॉरी ना बोलने के चलते भेंट चढ़ गया। हुआ ये कि भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि राहुल गांधी ने विदेश में जाकर के जो बोला है उसके लिए वो सॉरी बोले। चार दिन बाद जब राहुल गांधी आए तो उसके बाद फिर ये हुआ कि पहले सॉरी बोले, उसके बाद अपना स्पष्टीकरण दे। इस बीच राहुल गांधी हमलावर हुए, उन्होंने बोला सॉरी की कोई बात ही नहीं है, मुझे मौका दीजिए तो मैं संसद में अपनी स्थिति स्पष्ट करूं। इस सब के चलते पांच दिन तक संसद की कार्रवाई नहीं चली और इसमें बहुत सारे ऐसे दिन थे जिसमें यह आरोप लगा सत्तारूढ़ दल पर कि वही संसद नहीं चलने दे रहे हैं। ये बड़ी अजीब सी विचित्र सी स्थिति हुई, क्योंकि अक्सर ये आरोप विपक्ष पर लगता है कि हो हल्ले में उन्होंने संसद नहीं चलने दिया, यहां तो सत्ता नहीं नहीं चलने दिया, ऐसा आरोप है। लेकिन अगर इसको 2024 की राजनीति से जोड़ करके देखें, ये जो हो रहा है, राहुल गांधी हमलावर हैं, नरेंद्र मोदी और उनके सारे मंत्री हमलावर हैं, जेपी नड्डा तक सामने आ गए, एक के बाद एक के बाद एक मंत्री जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, माफी मांगो माफी मांगो। ऐसे में यह स्थिति साफ हो गई है कि इन दोनों दलों के लिए मुख्य रूप से विपक्ष ये एक दूसरे को मानते हैं, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी। बीजेपी का आप कार्टून देख लीजिए, कार्टून स्ट्रिप आई थी, उसमें भी सिर्फ कांग्रेस ही दिखाया है, उसमें और कोई क्षेत्रीय दल नहीं। तो आज के मुकाबले में जो सवाल हम पूछेंगे वो है ये, माफी आफी छोड़ दीजिए, 2024 के बारे में बात करते हैं कि राहुल बनाम मोदी सरकार, ये जो टकराव है इससे फायदा किसका है, किसको ज्यादा फायदा है? आइए शुरू करते हैं आज का Muqabla. मैं स्वागत करना चाहता हूं हमारे मेहमानों का। रोहन गुप्ता नेता हैं कांग्रेस पार्टी के, हमारे साथ स्टूडियो में। आलोक वत्स नेता भारतीय जनता पार्टी के हमारे साथ स्टूडियो में, आपका बहुत बहुत स्वागत आलोक जी। कात्यायनी चतुर्वेदी जी समर्थक हैं भारतीय जनता पार्टी के, आपका बहुत बहुत स्वागत। हमारे साथ हैं प्रदीप भाटी जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के। श्रीधर रेवुला रेड्डी हैं प्रवक्ता टीआरएस के, <clears throat> माफ कीजिएगा बीआरएस के, भारत राष्ट्र समिति, नाम चेंज हो गया, थोड़ा समय लगता है रेड्डी जी मुंह पर चीज चढ़ने में। और हमारे साथ हैं विनोद अग्निहोत्री जी, कंसल्टिंग एडिटर अमर उजाला। एक एक मिनट का शुरुआती वक्तव्य का समय हर किसी को दिया जाएगा। विनोद जी, मैं आपसे शुरू करना चाहता हूं, आपका समय शुरू होता है अब।
नहीं, जैसे आपने संबोधन में कहा कि इससे नुकसान फ़ायदा किसको हो रहा है जो संसद में स्टेलमेट है? मुझे लगता फ़ायदा किसका हो रहा है ये तो आगे पता लगेगा, नुकसान देश का हो रहा है, तो संसद चलनी चाहिए। अब ये ज़िम्मेदारी किसकी है इस पर भी बहस हो सकती है कि सत्ता पक्ष की है कि विपक्ष की है। अब अगर 2024 के संदर्भ में देखें तो हमेशा ये रहा है कि जब चुनाव वर्ष आता है उस चुनाव वर्ष में इस तरह के दृश्य देखने को हमेशा मिले हैं। मैं अगर पीछे जाऊं इतिहास में तो जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे तो जो आखिरी वर्ष था उसमें तो यहाँ तक नौबत आ गई थी कि विपक्ष के सारे सांसदों ने इस्तीफा दे दिया था और विपक्ष विहीन संसद चली कुछ दिन, तो ये स्थिति आ गई थी। नरसिम्हा राव जब प्रधानमंत्री थे तब भी ये स्थिति हुई, इस्तीफा तो नहीं दिया लेकिन बहुत संसद में गतिरोध हुए हर्षद मेहता कांड को लेके और तमाम सारे कांडों को लेकर मुद्दे उठाए जाते रहे। और उसके बाद फिर जब 2004 अटल जी का चुनावी वर्ष आया तो उस वक्त तो कांग्रेस बहुत आक्रामक थी, सोनिया जी विपक्ष की नेता थी और बराबर टकराव होता था। तो ये चुनाव वर्ष में इस तरह का सत्ता पक्ष और विपक्ष का टकराव आम बात है, लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि राजनीति में, लोकतांत्रिक देश में सत्ता पक्ष और विपक्ष प्रतिद्वंदी होते हैं, विरोधी होते हैं, शत्रु नहीं होते हैं।
जी ठीक, जी बिल्कुल।
उनके बीच शत्रुता का भाव नहीं होना चाहिए।
रोहन गुप्ता जी,
देखिए, जिस प्रकार से हम पूरा हफ्ता आपने कहा कि चला गया, उसका कारण क्या है? सत्ता में जो पार्टी होती है उसको विपक्ष की जो आलोचना है या विपक्ष का जो एनालिसिस या जो मुद्दे विपक्ष उछालती है या जिस मुद्दों पे विपक्ष देश का ध्यान ले जाना चाह रही है, सत्ता पक्ष की जिम्मेदारी कि उसका जवाब दे। ये क्यों शुरुआत हुई? हम जेपीसी की जब हमने मांग की, इतना बड़ा घोटाला हुआ, शेयर मार्केट इतना नीचे गिरा और हजारों लाखों करोड़ों इन्वेस्टर के पैसे गए। कांग्रेस पार्टी ने क्या मांगा कि आप इसकी जांच करिए और देश के सामने लाइए। ये भाजपा की मजबूरी है। और संकेत जी, एक चीज मैं कहना चाहूंगा, ये सिर्फ चुनावी साल की बात नहीं है। आप नौ साल से भाजपा सरकार का आप शासन देख लीजिए कि हर बार ऐसा हुआ है, क्योंकि वो कभी ये मानसिकता में आई नहीं कि वो शासन में आ चुके हैं। उनको यही हमेशा, they are always in opposition, उनको क्रिटिसिज्म से नफरत है, उनको ये नफरत है कि उनके ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता। जब चीन का मुद्दा था, सारे रिपोर्ट हैं, मीडिया रिपोर्ट आ रहे हैं कि चीन लद्दाख में घुस रहा है, चीन यहाँ पे घुस रहा है, और वो लोग मानने को तैयार नहीं। वो देश को कहते कि चीन घुसा नहीं, आप मान लीजिए, और देश उसको मांग ले, कांग्रेस पार्टी मान ले। नहीं, हमको देश को बचाना होगा, हम देश के मुद्दे उछालेंगे। उसी प्रकार से आप कोई भी मुद्दे पर, हम तीन काले कानून की बात करें, मैंने आपके साथ कम से कम दस डिबेट की होगी और भाजपा के हर प्रवक्ता आके कहते थे कि नहीं काले कानून देश के लिए अच्छे, फिर वापस क्यों लिया आपने, जिसमें हजार से ज्यादा किसानों की मृत्यु हुई।
ठीक, हाँ हाँ, चलिए वाप वापस, हाँ
मुद्दा सिर्फ इतना है, जस्ट टेन मिनट्स टेन सेकेंड्स, कि ये सरकार को आलोचना पसंद नहीं है।
हाँ हाँ,
ये उनकी मजबूरी थी कि जेपीसी से ध्यान हटाना मजबूरी था और इसीलिए संसद को नहीं चलना जरूरी था।
ठीक है ठीक है ठीक है। आलोक वत्स जी,
देखिए संकेत जी, जो विगत कुछ दिनों से पार्लियामेंट में हो रहा है, सबसे पहले ये देश के लिए हित में अच्छा नहीं है। संसद चलनी चाहिए हर हालत में, लेकिन इनको चला इसको चलाने की जिम्मेदारी, जैसा कि अभी अग्निहोत्री जी ने कहा कि विपक्ष दुश्मन नहीं हो सकता हमारा, लेकिन एक दोस्ती का भाव भी तो रखे। जिस तरीके की बात राहुल गांधी जी बार बार करते हैं और उसके बाद अगर उनको कहा जाए कि इसको आप ठीक कर लीजिए, आप आप देश के अंदर के मुद्दों को देश के बाहर जाके बता रहे हैं लोगों को, सार्वजनिक पटल पे बता रहे हैं, दूसरे देशों को इनवाइट कर रहे हैं कि आके यहाँ दखल अंदाजी करो, यहाँ की अर्थव्यवस्था खराब हो रही है। तो इन चीज़ों को देश बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है और इसके लिए उनको माफ़ी मांगनी ही चाहिए, माफी मांगनी ही पड़ेगी। अगर माफ़ी नहीं मांगेंगे तो जो गतिरोध है वो खत्म नहीं होने को है।
ठीक, कात्यायनी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद संकेत जी। सबने जैसे बात कही है, मुझे एक बात समझ में आती है कि जो काम विपक्ष का है विपक्ष उसको भी ठीक तरह से कर नहीं पा रहा है।
हम्म।
आप विपक्षी एकता की बात हमने कई बार इस पर चर्चा की है। विपक्षी एकता की बात करिए तो सब अलग अलग ढपली अलग अलग राग लेके अपने अपने चल रहे हैं और उसके बाद खड़े होते हैं कि नहीं जी हम तो भारतीय जनता पार्टी को, देखिए लक्ष्य नहीं है इनके पास कोई भी सिवाय इसके कि हमको मोदी को हटाना है, और मोदी को हटा इसलिए नहीं सकते क्योंकि देश की जनता देख रही है क्या नीति है क्या नीयत है, ये अच्छी तरह से भारतीय जनता पार्टी की देश के लोग देख रहे हैं। राहुल गांधी विदेश जाते हैं, पहले यहाँ कहते हैं कि जो हमें बोलने नहीं दिया जाता, विदेश जाकर भारत के बारे में इस तरह का प्रचार करते हैं। ये सोचना चाहिए ना, वो अपने आप को उनको लॉन्च करने की तैयारी की गई, किस तरह उनका रॉकेट लंदन जाता है और वहां क्रैश हो जाता है। उसके बाद भी वो कहते हैं कि नहीं हम एकजुट हैं। ममता बनर्जी अभी हाल ही में मार्च करके ये लोग ईडी के दफ्तर दफ्तर तक जा रहे थे, ममता बनर्जी ने अपने आप को उससे अलग कर लिया।
हम्म।
किस तरह से ये एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ने की बात करते हैं, लेकिन ना नेता है ना नीति है और ना नियत है।
हम्म।
जमीन पर भारतीय जनता पार्टी ने अपना रिपोर्ट कार्ड पेश कर दिया है, रोज दिख रहा है वो कि लोग कैसे काम कर रहे हैं, कार्यकर्ता कैसे लगे हुए हैं। ऐसे में अभी हाल ही में आपने देखा होगा वरुण गांधी ने कह दिया कि हम कम से कम इसलिए साथ बैठते हैं कि हम आपसी मुद्दों को अपने देश में निपटाएं, बाहर जाकर विदेश जाकर के इस विषय पर ना लेकर जाएं।
ठीक। हम्म। हम्म। विदेश जाकर के नहीं, नहीं वो बात आपकी सही है, लेकिन वरुण गांधी और भी बहुत कुछ बोल रहे हैं सरकार के खिलाफ, खुद बीजेपी में रह करके।
नहीं नहीं, वो देखिए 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 बिल्कुल पकड़ में आ गई की बात नहीं है, ये भी अच्छी बात है।
ये वाली बात आपको पकड़ में आ गई, दूसरी नहीं आई। ये जी जी बिल्कुल,
आप देखिए कम से कम इतना तो साहस कर पा रहे हैं कि वो इतना तो है भारतीय जनता पार्टी में कि भारतीय जनता पार्टी का एक नेता खड़े होकर अपनी पार्टी के खिलाफ भी बोलता है, सुना जाता है।
हाँ ठीक है, चलिए शुरुआती वक्त, ठीक, शुरुआती वक्तव्य का समय खत्म हो गया है। भाटी जी।
धन्यवाद संकेत जी। सबसे पहली बात, आ, आ, समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कोलकाता में चल रही है और विपक्ष के जो मुद्दे हैं, हमारे भी वही मुद्दे हैं जिन मुद्दों पे विपक्ष जनता के साथ खड़ा है, जैसे महंगाई है, बेरोजगारी है, असमानता है, भ्रष्टाचार, व्यापक भ्रष्टाचार है। और ये जो छंद राष्ट्रवाद है और छंद अन्याय है, जो आपने देखा उत्तर प्रदेश के अंदर बुलडोजर का राज चल रहा है। ये सब चीज़ें जनता को, ये बहुत बड़े मुद्दे हैं जो जनता के सामने। और आपको ये ये बड़े ताज्जुब की बात है कि विपक्ष तो चाह रहा है संसद चलने के लिए, चलने को चलाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन सत्ता पक्ष क्यों नहीं चाह रहा है? सत्ता पक्ष इसलिए नहीं चाह रहा है कहीं कुछ राज नहीं खुल जाए, कुछ बातें हैं जो जनता के सामने नहीं आ जाए, कुछ मुद्दे हैं जो सामने उन जिनकी बातें नहीं खुल खुल जाए। तो ये सारी बातें भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि वो ये सब बातें ना हो, जिससे कि ईडी के द्वारा, सीबीआई के द्वारा, आईटी के द्वारा इन सब विपक्ष को कैसे बदनाम किया जाए और मेन मुद्दों से ध्यान भटकाया जाए, क्योंकि उनका उद्देश्य ये नहीं है कि किस तरह से जनता की जो परेशानी है उनको सुलझाया जाए, उनकी परेशानी को हल किया जाए, ये ये कतई उनका उद्देश्य नहीं है।
हम्म ठीक ठीक है, हाँ जी जी ठीक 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 बिल्कुल। रेड्डी जी आपका एक मिनट।
संकेत जी, पहली बात ये राहुल गांधी जी के जो विदेश में जो स्पीच है इसके बारे में हमारा कहना है कोई भी नेता, राहुल गांधी जी हो या दूसरे कोई भी नेता, हमारे देश के बारे में कोई फॉरेन सॉइल में जाके गलत बात करना, देश को कम दिखाना या बाहर दूसरे देशों का या कोई दूसरा संस्था का यहाँ पर you know intervention के लिए पूछना, ये गलती है। उसमें कोई हमको दो बात कहने की जरूरत नहीं है। मगर यहाँ क्या हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी ने आज माफी मांगो माफी मांगो, अगर आप, अगर आप सोचते हैं, मैंने देखा था कई सारे डिस्कशन में जब भारत जोड़ो यात्रा हुआ था राहुल गांधी का, इन लोग बोल रहे थे इसका कोई असर ही नहीं रहेगा, राहुल गांधी का असर क्या रहेगा अब देश में। तो राहुल गांधी का जो स्पीचेस है उसका असर अगर देश में दिखाई नहीं देता तो अगर बाहर जाके बोलने से क्या होगा देश को। इसको भारतीय जनता पार्टी अपने you know फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है। आज एक सरकार, मतलब जो सत्ता में है, रूलिंग पार्टी है, आप लोग पार्लियामेंट को ऐसे छोटे चीजों के ऊपर अगर स्टॉल करना चाहते हैं, इसको बड़ा चलने नहीं दे रहा है, स्टॉल कर रहा है, ये क्या राजनीति है?
जी। जी चलने नहीं दे रहे हैं, ठीक है जी जी बिल्कुल। एक एक छोटे से
इतना इतना बेपरवाही, इतना इररिस्पांसिबल गवर्नमेंट को हम कहीं नहीं देखा नहीं है।
जी
आप ये समझना चाहिए, ये एक कुतंत्र है कि पार्लियामेंट नहीं चलना।
जी एक मिनट का वक्त खत्म हो गया।
तो एक मिनट, एक टेन सेकेंड्स
रेड्डी जी वापस आऊंगा आपके पास। हाँ जी बोलिए।
मांग रही है जेपीसी फॉर्म करने का, उससे डाइवर्ट करना है, अदानी स्कैम को डाइवर्ट करना है।
ठीक है, चलिए इस पर आगे ए प्रथम भाग जो है Muqabla का वो यहाँ पर खत्म होता है, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे और आप लोगों से ये चर्चा जारी रखेंगे।
ये लोग ये बात।
और जो सवाल है वो मैं एक बार फिर से दोहरा दूं ताकि उससे फोकस ना हट जाए कि इससे फायदा किसको कितना ज्यादा हो रहा है, क्योंकि ऐसा नहीं है, कुछ विश्लेषक हैं जिनका ये मानना है इसमें कांग्रेस पार्टी को भी फायदा है। क्या फायदा है, आइए उसके बारे में बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आइए तुरंत शुरू करते हैं हमारा मुकाबला, हमारी चर्चा। सवाल एक बार फिर से दोहरा दूं, राहुल बनाम संपूर्ण मोदी सरकार, समूची सरकार, इस टकराव से फायदा किसका कितना, ये मैं सवाल पूछना चाहता हूं। अग्निहोत्री जी, मैं आपसे शुरू करना चाहता हूं, क्योंकि ये विश्लेषण करना कि सिर्फ बीजेपी ही इससे लाभान्वित हो रही है, ये शायद पूरी तरीके से सटीक ना हो।
देखिए, राहुल गांधी जब लंदन में बोले और बीजेपी के हाथ में एक मुद्दा लगा तो बीजेपी ने ये सोचा कि ये एक ऐसा मुद्दा है जिससे एक तरफ वो अडानी वाले मामले को और सारी जो डिबेट हो रही है उसको डाइवर्ट करके और राहुल गांधी के बयान को लेकर एक इसको नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई कि राहुल गांधी ने जाके देश का अपमान किया और इस तो लगा कि बीजेपी को इसका बड़ा फायदा मिलेगा। लेकिन अब ये मामला ऐसे मोड़ में पहुंच गया है कि जहां फंस गया मामला। फंस कैसे गया? जो कल जब राहुल गांधी आए और जाके उन्होंने स्पीकर से कहा कि चूंकि मेरे खिलाफ चार मंत्रियों ने मुझ पर आरोप लगाया है सदन के अंदर, तो मुझे राइट टू रिप्लाई है एमपी के तौर पर, मुझे बोलने देना चाहिए, मुझे बोलने देने का मौका दीजिए। तो स्पीकर मुस्कुराए, जैसा कि राहुल जी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। अब स्थिति यह है कि अगर राहुल गांधी को बोलने दिया गया तो वो सारी बातें वो फिर कहेंगे हाउस के पटल पर जो पहले कह चुके हैं, चाहे अडानी का मामला हो, चाहे वो लंदन में जो बोले हैं डेमोक्रेसी को लेकर के, और फिर वो शायद मोदी जी के पुराने भाषण की भी चर्चा करें जिनकी चर्चा मीडिया में होती रही है जो विदेश में, तो वो एक रिकॉर्ड पे आएगा, कांग्रेस उसको मुद्दा बनाएगी। अगर नहीं बोलने दिया तो राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी ये कहेगी देखिए हम तो कह ही रहे थे कि हमारी आवाज दबाई जा रही, विपक्ष की आवाज दबाई जा रही, हमको नहीं बोलने दिया।
मतलब ये पूरा
और कहीं अगर करेला नीम चढ़ा कर दिया, उनको सस्पेंड कर दिया या निष्कासित कर दिया सदन से, तो तो कांग्रेस पार्टी को और बड़ा मुद्दा मिल जाएगा।
हाँ हाँ तो वो मार्टर बन जाएंगे।
तो ये अब बीजेपी को तय करना है, सरकार को, कि वो कम नुकसान वाला रास्ता अपनाए या ज्यादा नुकसान वाला रास्ता अपनाए।
और क्या है ये रास्ते?
वही या तो बोलने दे, तो बोलने दे में कम नुकसान है। कम नुकसान ये है कि मुद्दा बनाएगी, लेकिन डेमोक्रेसी वाला जो आरोप उनका है वो खारिज हो जाएगा कि हाँ भाई बोलने दिया हमने एमपी को, और, और शायद एक्सपेंज भी ना करें, एक बार एक्सपेंज कर चुके हैं तो ठीक है, वो, वो चीजें रिकॉर्ड पे आ जाएंगी जो सरकार नहीं चाहती रिकॉर्ड पे आए, लेकिन इससे नुकसान बच जाएगा, कम नुकसान होगा।
हाँ हाँ। हम्म
अगर नहीं बोलने दिया तो बड़ा मुद्दा मिल जाएगा।
हाँ।
जैसे कि इंदिरा गांधी को जब हटाया गया था, पार्लियामेंट से निकाला गया था, तो मुझे अच्छी तरह याद है, जब हम लोग हालांकि उस वक्त पत्रकारिता में नहीं था लेकिन मैं सचेतन था कि मधुलिमा जैसे नेता ने कहा था ये गलत हो रहा है, और उसका फायदा फिर इतिहास सामने है कि कैसे उसको मुद्दा बनाया। तो इसलिए मेरे हिसाब से डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक वैल्यू, लोकतांत्रिक मूल्यों का ध्यान रखते हुए मुझे फैसला तो स्पीकर को करना है, उनको बोलने का मौका अगर देंगे तो ज्यादा बेहतर होगा और गतिरोध भी टूटेगा।
हाँ, उनको बोलने देना चाहिए, हाँ, कि जो बोलना है उन्हें वो बोल लें।
फिर उसमें माफी मांगे ना मांगे वो जाने उनका काम।
आ, आलोक जी, आलोक जी आपका जवाब आपने सुना, तो ये विश्लेषण करना कि ये सिर्फ बीजेपी ही इससे लाभ लेने की कोशिश कर रही है, ये जरूरी नहीं है। ये टकराव जो है वो कुछ हद तक कांग्रेस पार्टी को भी लाभ दे सकता है या दे रहा है। एक तो आपने अपने नेताओं को एस्टेब्लिश कर दिया दोनों पार्टियों ने, बीजेपी ने मोदी को और कांग्रेस पार्टी ने राहुल गांधी को। अब बाकी क्षेत्रीय दल क्या करेंगे वो उनसे सवाल अभी थोड़ी देर में पूछूंगा, लेकिन इस विश्लेषण पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, जिस मोड़ पे ये आया है, अगर राहुल गांधी जी माफी मांग लेते हैं तो मामला ही खत्म हो जाता है,
हम्म
लेकिन अगर नहीं वो अड़े रहे तो पार्लियामेंट में आके अगर उनको बोलने की अनुमति दी जाती है तो जैसा अग्निहोत्री साहब ने कहा कि वो बोले,
हाँ, तो अनुमति क्यों ना दी जाए भाई, जब पूरी सरकार हमलावर है, लगातार ये बोला जा रहा है कि आप आइए आइए और बोलिए, कौन रोक रहा है आपको? वो कह रहे हैं मुझे बोलना है, तो अनुमति दे दीजिए, बोल दें वो। इससे देखिए, अगर राजनीतिक रूप से आपका आरोप यह है कि उन्होंने भारत की बेइज्जती कर दी कि उनका माइक बंद कर दिया जाता है, तो आप माइक ऑन करके दिखा दीजिए दुनिया को कि कहां माइक बंद होता है, खुला तो है, आ तो गए,
आए तो सही, आए तो सही, आए तो आए, अंदर बोले, उनको
आ तो जब आप इजाजत देंगे तब तो बोलेंगे, अपने आप से थोड़ी बोल देंगे।
अब क्या हम उनको लिखित में देंगे कि आइए बोलिए,
<laughs>
नहीं नहीं, स्पीकर टाइम तय करेंगे ना कि इस वो तो
आए
नहीं, जब ये बात थर्सडे को हुई, रोहन गुप्ता जी, कल जब ये बात भारतीय जनता पार्टी के बहुत सारे नेता थर्सडे को, उनका ये कहना था कि ऐसे थोड़ी है कि आप मुंह उठाए कभी भी चले आए और आप ये एक्सपेक्ट करें कि माइक आपको मंच मिल जाएगा, एक प्रक्रिया है, फॉलो कीजिए उसको।
आए मीटिंग में तय करें और बोले। हाँ बिल्कुल।
देखिए संकेत जी, भाजपा की एक नीति रही है, मैं ही चोर, मैं ही पुलिस और मैं ही जज।
हम्म हम्म
चोरी भी वो करेंगे, पुलिस भी वो बनेंगे और फैसला भी वो सुनाएंगे। उन्होंने बोल दिया राहुल जी ने गलत बोला, मतलब ये फरमान हो गया, उसके आगे पीछे कुछ नहीं। पूरे देश ने, पूरे विदेश सबने देखा है। राहुल जी ने बिल्कुल ये कहा कि ये हमारा अंदरूनी मामला, इसका सोल्यूशन हम लाएंगे। और भाजपा भारत नहीं है, ये समझना पड़ेगा कि आप देशभक्ति की आड़ में या देश के नाम के पीछे अपनी विफलता नहीं छिपा सकते। जैसे अग्निहोत्री जी ने कहा था, भाजपा की मजबूरी है कि किसी भी प्रकार से मुख्य मुद्दों से ध्यान हटाना जरूरी है।
हम्म
आपको, आपको लगता है राहुल जी ने बोला तो मौका देके राहुल जी ने तो चैलेंज किया है पूरे देश के सामने। अगर देश के खिलाफ बोला है तो आप तो कोर्ट में या कहीं पे भी केस करने में पीछे हटते नहीं हो, आप एक्शन लीजिए ना।
ठीक है, ठीक है, हाँ
आपको आपको संसद का समय बर्बाद करना है किसी भी प्रकार से, इस सेशन को आपको जाने देना।
ठीक है, मैं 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 कात्यायनी जी, ठीक है, आपका आरोप यह है कि किसी भी हाल पर सरकार ये सेशन बर्बाद करना चाहती है। कात्यायनी जी, मैं फिर से मुख्य मुद्दे पर आता हूं जो आज का है कि इससे कौन कितना फायदा लेने की कोशिश कर रहा है। हमारा विश्लेषण ये है, और मैं एकदम अग्निहोत्री जी के विश्लेषण से सहमत हूं कि इसमें दोनों अपना अपना फायदा साध रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बीजेपी ही अपना फायदा देख रही है।
नहीं नहीं, देखिए संकेत जी, भारतीय जनता पार्टी तो अपना काम करने में यकीन कर रही है, लेकिन इससे फायदा कांग्रेस पार्टी को हो सकता है। मैं बताती हूँ कैसे। राहुल गांधी जो कर रहे हैं, मैं मैं बताती हूँ, मैं बताती हूँ आपको।
नहीं तो बीजेपी भी तो नहीं चलने दे रही ना संसद। संसद से तो अजीब सी स्थिति है जहां ट्रेजरी बेंचेस नहीं चलने दे रही, सरकार नहीं चाहती कि संसद चले।
नहीं नहीं, आप आप कहते हैं कि राहुल गांधी को बोलने नहीं दिया जाए। अरे राहुल गांधी क्या है संकेत जी, एक मामूली सांसद हैं और उस पर भी वो कहते हैं कि अनफॉर्चुनेटली मैं एक सांसद हो गया।
हम्म
अब बताइए खुद उनको कैसे कोई सीरियसली लेगा, बताइए जरा आप। वो स्वयं के बैठ के कहते हैं, और ऐसा व्यक्ति
मैं जवाब देना चाहूंगा।
अब मैं अब
जिसको जयराम रमेश जी बगल में कहते हैं ना ना ऐसा मत बोलिए, जिसको अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए भी बगल में एक गाइड रखना पड़ता है कि वो बताए उसको कि भाई ये बयान दीजिएगा तो मजाक उड़ जाएगा।
जयराम रमेश का आपने बयान सुना कि कम से कम हम प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, आप आप एक बात, अरे भाई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का क्या मतलब है जब आप स्वयं को कह दीजिए कि जी मैं मैं तो एक अनफॉर्चुनेटली सांसद बन गया। तो राहुल गांधी निहायत ही कैजुअल लीडर हैं, उनको आप इतना बेकार में तवज्जो दे रहे हैं कि नहीं जी उनको हमको
नहीं, तवज्जो तवज्जो तवज्जो
मैं इसका जवाब दे
वहां ले जाना है।
तो बीजेपी दे रही है।
अरे भाई वो जाते हैं वहां।
एग्जैक्टली
अरे आप ही ने तो पूछा ना अभी सवाल कि उनको बोलने क्यों नहीं दिया जा रहा।
अगर वो इतने, एक सेकंड एक सेकंड, कात्यायनी जी कात्यायनी जी, अगर वो इतने ही कैजुअल हैं तो पिछले पांच दिन से समूची सरकार, एक एक मंत्री,
एक मिनट, आम अरे भाई एक आम सांसद के बोलने की बारी जब आएगी बोलने दिया। क्या राहुल गांधी इससे पहले पार्लियामेंट में पहुंच के बोले नहीं है क्या?
पार्टी के अध्यक्ष, एक एक इंसान हमलावर।
क्या राहुल, नहीं नहीं संकेत जी, क्या राहुल गांधी इससे पहले पार्लियामेंट में कभी बोले नहीं क्या?
संकेत जी,
कहते हैं कि आप उनको समय नहीं मिलता, आम
भाटी भाटी जी भाटी जी
संकेत जी,
सांसद है, आम समय मिलेगा बोलेंगे।
भाटी जी, अब ए, एक सेकंड, भाटी जी और उसके बाद रेड्डी जी, आप दोनों से मैं सवाल पूछना चाहता हूं। अभी आप देख रही है, देख रहे हैं कि कांग्रेस हो या भारतीय जनता पार्टी, दोनों मुख्य रूप से अपने आप को एक दूसरे का प्रतिद्वंदी बता रहे हैं। लड़ाई दोनों के बीच में हो रही है। इसमें विपक्ष जो है वो ह्यूमन चेन बना रहा है, हम साथ साथ है कर रहा है, वो बात सही है। लेकिन आप देख रहे हैं एक रणनीति 2024 की बनती हुई दिख रही है जिसमें दोनों पार्टियों ने तय कर लिया है कि हमारा ही मुकाबला है। बीजेपी का एक अभी कार्टून आया चार मिनट का, पता नहीं आप देख पाया नहीं, उसमें आप लोग हैं ही नहीं कहीं, उसमें सिर्फ कांग्रेस है, हमलावर वो सिर्फ कांग्रेस पर हैं।
संकेत
कांग्रेस के लिए मुख्य रूप से चुनौती सिर्फ बीजेपी है। तो आप अपने आप को कहां पाते हैं?
संकेत
आप बनाते रहिए थर्ड फोर्थ फिफ्थ फ्रंट।
संकेत जी, हम कहीं पे भी ना हो, जनता के साथ हैं और जनता के मुद्दों के साथ हैं। विपक्ष आ, में अगर हम आप हमें ये कहते हैं कि हम नहीं हैं, हम हम ये चाहते हैं कि कांग्रेस और बीजेपी लड़ती रहे, लेकिन नुकसान तो जनता का हो रहा है। आप ये बात कर रहे हैं, अब ये बीजेपी ने ये कहा, ये दो ही दो ही चीज़ें थी, दो ही मुद्दे हैं इसमें। एक तो ये विदेश में जाके कहा गया और दूसरा भाजपा की भाजपा सरकार की बुराई करी गई विदेश में जाके। मुझे एक चीज़ बताइए,
विदेश में जाके राहुल गांधी को बोलना चाहिए था या नहीं? समाजवादी पार्टी की क्या राय है?
बिल्कुल स्वतंत्रता है, बीजेपी के हिसाब से शायद ना हो स्वतंत्रता। देखिए, अगर यही लॉजिक से हम चलें कि उन्होंने विदेश में बोला, तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने विदेश में जाके क्या बोला कि मैं कैसे देश में, लानत भरे शब्दों में, मैं कैसे देश में पैदा हो गया, मैं कैसे लोगों में हो गया। तो आप देखिए, इसका मतलब जो कुर्बानी हमारे शहीदों ने दी, वो लानत, वो उन्हें लानत दे रहे थे, वो उस देश की बात कर रहे थे जिसमें भगवान राम, भगवान कृष्ण पैदा हुए, उस देश को लानत दे रहे थे। उन सबसे पहले तो माफी प्रधानमंत्री मांग ले।
श्रीधर रेवुला रेड्डी के पास जाकर के उनसे भी इसी चीज पर मैं पूछना चाहता हूं और फिर आपका राइट टू रिप्लाई। रेड्डी जी, आप भी इस चीज से इत्तेफाक रखते हैं कि अगर राहुल गांधी ने कुछ गलत किया है तो 2015, 16, 17, 14 में विदेश में जाकर के जो प्रधानमंत्री विदेश में बोल के आए वो भी उसी मापदंड पर नापना चाहिए?
डेफिनेटली नो। पहले जो प्रधानमंत्री जी ने पहले जो काम किया था, देश को जैसा बेइज्जती किया था बाहर देश में, वही काम आज राहुल गांधी जी कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री होने के बाद भी एक अमेरिका में जाके आपने क्या किया था? आपने चीफ कैंपेनर बन गया ट्रंप के लिए। अब की बार ट्रंप सरकार किसने बोला है? प्रधानमंत्री बोला। कहीं कभी आपने नहीं देखा होगा कोई एक देश का प्रधान या अध्यक्ष दूसरे में देश में जाके वहां के प्रधानी और अध्यक्ष का अगले इलेक्शन के लिए काम करें।
और आज भारतीय जनता पार्टी का ये चिंता नहीं है कि देश का बेइज्जती हुआ है या देश को नुकसान हो रहा है। इन लोगों को हर चीज में उसका फायदा होना चाहिए। आप पॉलिटिकल गेन्स जो भी मुद्दा हो, इसका राहुल गांधी ने बेइज्जती किया, देश को कुछ हुआ, ये चिंता नहीं है। इसमें हम लोग लाभ कैसा उठाएं, ये कांग्रेस, ये बीजेपी देख रहा है। थोड़ी देर के बाद और कांग्रेस में भी ये मुद्दे में यही काम कर रहा है। एक राहुल गांधी को लेकर के इन लोगों का एक ही प्रयत्न है संकेत जी, राहुल गांधी को लाइव रखना और इसको प्रूव करना ये असमर्थ है, ये कैपेबल नहीं है।
ऐसा क्यों?
और कांग्रेस पार्टी को वीक दिखाना है।
ऐसा क्यों?
ताकि ताकि इसका इसका इलेक्शंस में इसको you know profit हो जाए, फायदा हो जाए।
नहीं तो जो मैं समझ पा रहा हूं आपका आरोप यह है कि राहुल गांधी को और कांग्रेस पार्टी को मुख्य रूप से अपना प्रतिद्वंदी बता करके, चैलेंजर बता करके एक आसान विपक्ष भारतीय जनता पार्टी अपने लिए खड़ा करना चाहती है, जिसको वो हरा करके विजयी घोषित हों।
जी हाँ, दिखाना चाहते हैं। और अगर मैं वही पूछना चाह रहा हूँ, हाँ वही वही इसको चाहिए। और इसलिए।
चलिए, मैं रेड्डी जी की बात समझ गया, अब इस पर कुछ रिस्पांस लेते हैं। सबसे पहले आलोक वत्स जी। आलोक जी, आपने सुना टीआरएस का ये कहना, बीआरएस माफ कीजिएगा, उनका ये कहना है कि आ, दोनों ने ही जो किया है वो गलत है। राहुल गांधी का भी विदेश में बयान गलत, लेकिन उसी तरीके से नरेंद्र मोदी का भी बयान गलत, जहां वो अब की बार ट्रंप सरकार कहते हैं। वो आ, ऐसा बताते हैं कि 2014 से पहले लोग मन में सोचते थे कि ये कहाँ पैदा हो गए, एक पांव उनका देश के बाहर ही था। मतलब वो ये बात कर रहे थे कि लोग देश छोड़ करके जा रहे थे।
पलायन कर रहे थे।
वो मसला अलहदा कि अब जो है, जो लोग इंडियन सिटीजनशिप छोड़ रहे हैं उसमें एक उछाल आया है। आज की रेट में लेटेस्ट आप फिगर्स देखें तो ज्यादा लोग बाहर जा रहे हैं, और ये मैं खुद नहीं कह रहा हूं, सरकार खुद कहती है, सरकारी आंकड़े बताते हैं। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि अगर जो नियम आप राहुल गांधी पर लगा रहे हैं, यहां पर जो पैमाना है, वही पैमाना फिर प्रधानमंत्री पर क्यों नहीं?
देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने वो बातें जिस समय बोली उसका संदर्भ अभी के संदर्भ में बहुत अंतर है।
कैसे?
कि उन्होंने जो कहा उस पर आपने उस कुछ आपत्ति नहीं जताई और वो बात गई गई हो गई।
अरे अब ये ये क्या नहीं, ये क्या, तो आपके रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कोई आपत्ति थोड़ी जताएगा।
तो आप उसको रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट में थोड़ी ला सकते हैं आप
हाँ,
नहीं, हम तो डेमोक्रेटिक कंट्री है ना, हम तो
कि मैंने तब कब कुछ कहा था उस
अच्छा ये सुनिए,
मानते हैं कि
पकड़ लो, आपने अभी गलत कहा आप उसको भुगतो,
ऐसा है सात साल, हाँ हाँ,
नहीं, आपने क्योंकि
हमने जो कहा भूल जाओ।
अच्छा भूल जाओ, प्रधानमंत्री ने कुछ गलत बोला तो भूल जाओ।
आपके विचारधारा अलग है ना।
रात गई बात गई, जो बात हो गई हो गई।
ये
नहीं, बीती ताही बिसार, ये आगे
नहीं नहीं।
हाँ, अब अब
की सुध ले, आगे की
रोहन
अगर
देखिए ना अभी जो हो रहा है।
रोहन रोहन गुप्ता जी,
इस इस, इस तरीके से
देखिए
तो ये भी विसार दो, आगे चलो।
अगर आप इस नहीं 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 इस तरीके से अगर आप
अभी तो ये करंट है ना सर, ये
नहीं नहीं,
गड़े
तो चल रहा है।
मतलब आप देखिए,
मुर्दे उखाड़ने लगेंगे
तो तो चलिए सुनिए, तो फिर तो फिर आप भी आगे बढ़िए,
तब तो आप
आगे बढ़िए, हो गया, हल्ला
हो गया, बोला है वो।
इस तरीके से गड़े मुर्दे
हल्ला हंगामा मचा लिया।
देखिए
हाँ
उखाड़ने लगेंगे तो कहाँ तक जाएंगे?
आपके दो दो लोग भाजपा के हैं और आपके सामने बोल दिया।
हाँ
मैं वो आपको एक सुनाता हूं, पूरे देश के सामने ही है ये वीडियो है मोदी जी का, खाली इट इज जस्ट.
हाँ हाँ हाँ, ऑडियो नहीं है।
अरे भगवान बचाए भाई, पता नहीं पिछले जन्म में क्या पाप किए हम हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं। यार पता नहीं पिछले जन्म में क्या पाप किया था,
ये साउथ कोरिया पहले था चीन।
हिंदुस्तान में पैदा हुए। ये कोई देश है, ये कोई सरकार है, ये कोई लोग।
ये वो खुद नहीं कह रहे हैं, वो ऐसा बता रहे हैं कि लोग महसूस कर रहे हैं।
नहीं पहले जो नहीं मैं बता रहा हूं आपको,
छोड़ो छोड़ो, चले जाए।
हाँ नहीं, वो एट्रीब्यूशन एट्रीब्यूशन ठीक से बताना जरूरी है, लेकिन हाँ
एक मिनट, देश के देश के बारे में कहा है, एक मिनट, एक मिनट सुन लीजिए। ही बात मुद्दा क्या है, मैं पूरी क्लिप सुना दूं आप।
नहीं, वो मैं आपकी बात समझ गया, वो मैं समझ गया, ये वीडियो हमने देखे हैं, इसीलिए मैं सवाल पूछ रहा हूं।
मुद्दा यह है कि ये कहना, सुन लीजिए, नहीं एक मिनट, मुझे मुझे जी फिर मुझे समय दीजिएगा प्लीज।
कात्यायनी जी, मैं उनका भी ले लूं ना, क्योंकि आपने वीडियो दिखा दिया, अब राइट टू रिप्लाई। कात्यायनी जी आप बताइए, आपने वो वीडियो देख लिया, ठीक है ना? अगर राहुल गांधी ने जो बोला है वो गलत है, तो विदेश जा करके ऐसा बताना कि इससे पहले लोग सोचते थे कहां पैदा हो गए ये वो, ये देश की बेइज्जती नहीं हुई?
नहीं नहीं, बात कहने का हमारे यहाँ कहते हैं कि बात ही हाथी पाइए और बात ही हाथी पाँव।
हम्म
बात कहने का एक तरीका है, एक लहजा है उसका, कैसे कब कहाँ कौन सी बात रखी जाए।
अब इसमें तो यही बात होगी ना, आपका लहजा सही।
आप नहीं, मोदी जी ने जो कहा उसको ध्यान से आप सुनिए कि उसके किस परिप्रेक्ष्य में कह रहे हैं और राहुल गांधी जाकर किस परिप्रेक्ष्य में कहते हैं, दोनों में अंतर है।
देखिए ऐसा है, ऐसा है,
ये अंतर एक समझदार आदमी तो समझ जाएगा संकेत
एक मिनट,
ऐसा है,
जी, लेकिन
सिर्फ भाजपा ही
पंजाब, पंजाब जब आप जाएं,
कांग्रेस पार्टी की
समझदार है
विनोद जी, विनोद
राहुल गांधी नहीं समझ
और देश में
जी,
सकते क्योंकि
कोई समझदार नहीं है, सिर्फ
पंजाब जब आप जाएं,
उनको बस एक ही बात
भाजपा ही समझदार
इस
समझ में आती है।
है।
इस इस स्थिति पर पंजाब जब आप जाएं तो एक बात कही जाती है, आ, साडा कुत्ता कुत्ता तुआडा कुत्ता टॉमी।
टॉमी
देखिए, मेरी जहां तक राय है, मेरी राय है इस पे कि मैं तो दोनों के मामलों में कहता हूं, ना मोदी जी ने गलत बोला ना राहुल जी ने गलत बोला।
<laughs> ये हाँ,
ये इंटरनेट का जमाना है और पूरी दुनिया ग्लोबल विलेज है।
अच्छा, हाँ, हाँ,
आप यहाँ जो बोल रहे हैं वो अमेरिका में सुना जा रहा है और जो आप जर्मनी में बोल रहे हैं वो वो ताइवान में सुना जा रहा है।
हाँ,
तो और डेमोक्रेटिक वर्ल्ड, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं, ये कहा था, ये नहीं कहा, ये नहीं कहा, ये नहीं कहा,
लेकिन सर, सर, सर लेकिन क्या ये अपील करना जायज है कि आप लोग आइए इंटरवीन करिए मुद्दे में, आप
बिल्कुल नहीं कहा,
ये नहीं
भारत में आइए,
बिल्कुल नहीं कहा।
कहा, ये नहीं कहा,
मैं
कहा है सर?
तथ्यात्मक गलत।
चैलेंज के साथ कह रहा हूं,
उन्होंने कहा ये हमारी प्रॉब्लम है
नहीं
मैं चैलेंज के
और
संकेत जी,
साथ कहता
हम इसको डील करेंगे।
एक बात और समझनी
हूं, ये नहीं कहा।
देखिए, तथ्य मत गलत
जरूरी
ए, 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 एक सेकेंड, रो, रोहन मैं वापस आऊंगा।
बोलिए, तथ्य मत गलत दीजिए, वो वीडियो सुन लीजिए ना, वो तो ये
रोहन, रोहन गुप्ता को राइट टू रिप्लाई दे दें।
देखिए, मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, जो भाजपा की ए टीम हो बी टीम हो, राहुल जी ने कभी भी ये नहीं कहा कि जो बाहर के लोग आए उन्होंने जो देश की बात की।
हाँ,
मैंने एक वीडियो आपको दिखाया, अगर इनका पैमाना यह है कि देश के बाहर जाके देश की बात नहीं करनी चाहिए तो प्रधानमंत्री जी ने बोला उस पर जवाब दे दे। उन्होंने कहा कि देश के न्यायतंत्र पर, देश के मीडिया पे, देश के पार्लियामेंट पे, लोकतंत्र पे हमला हो रहा है, हमारे लोकतांत्रिक ढांचे पे हमला हो रहा है। हमारा जो लोकतंत्र है देश का, वो दुनिया का गहना है और दूसरे जो लोकतंत्र है उसको भी इसको देखना चाहिए। That's it. कहीं पे भी ये नहीं कहा कि वो हस्तक्षेप करे या उसके ऊपर यहाँ पे आके जो मामला, एब्सोल्युटली
तो आपका ये कहना है ये बीजेपी का इंटरप्रिटेशन है, देख लेने का मतलब ये हुआ, उनका ये कहना है हस्तक्षेप।
यस एब्सोल्युटली, ये ऑब्जर्वेशन और इंटरफेरेंस या हस्तक्षेप और ऑब्जर्वेशन में बहुत फर्क है, इसको आप नहीं कर सकते।
हाँ हाँ
और इसी मुद्दे पे, और राहुल जी ने इसीलिए कहा कि मैं सांसद हूं, इन्होंने कहा कि वो तो एक सांसद है, उनको इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस तो आप दे रहे हैं।
हाँ,
अगर पांच दिन से आप संसद संसद को नहीं चलने दे रहे हैं एक सांसद के बयान पे, और आप उसी को मौका भी नहीं दे रहे हैं।
मैं एक बार मुख्य मुद्दे पर दोबारा लौटना चाहता हूं, लास्ट के चार चार मिनट।
नहीं नहीं रोहन जी, मैंने कहा कि एक आम सांसद को जब समय मिलता है बोलने का, संसद की एक प्रक्रिया है,
नहीं नहीं, आप बताइए ना क्यों आप पर आप संसद तो बंद कर रहे हैं,
मेरा मेरा
एक प्रक्रिया है,
आप संसद उसके मुद्दे पे रोक रहे
मेरा ये कहना है,
सबका एक समय निर्धारित है, जब उनको मौका दिया
हैं, आप संसद को रोक रहे हैं
एक बार
जाएगा वो अपनी बात रखें।
तो उनको मौका दीजिए।
वापस एक बार वापस मैं मुख्य मुद्दे पर आना चाहता हूं और रेड्डी जी आपसे शुरू करना चाहता हूं। आपको लगता है यहां पर <coughs> सीधे तरीके से ये दोनों दल अपना फायदा देख रहे हैं, कुछ फायदा दिख रहा है दोनों को, एक का नेता एस्टेब्लिश हो रहा है, दूसरे की राजनीति चमक रही है, 2024 के लिए दोनों एक दूसरे के साथ लड़ने को तैयार हैं। ऐसे में आप कहां जाएंगे?
हम जनता में रहेंगे। ये दोनों पहले कांग्रेस ने बर्बाद किया देश को, अभी नरेंद्र मोदी जी ने बर्बाद कर रहा है।
हम्म।
जैसा हमारे कांग्रेस के प्रवक्ता बता रहे थे, एक सांसद जो बयान दिया उसके ऊपर पूरा देश को फायदा होने वाले जो पार्लियामेंट सेशन है उसको आप स्टॉल करते हो। यह कहा, ये कैसा राजनीति है? देश का प्रधानमंत्री को इसके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी रहना चाहिए। आपको देश जवाब देने का एक टाइम समय आएगा, ऐसा काम हम करेंगे, हम जनता में जाएंगे।
हम्म।
ये दो पार्टी के तरीके, पहले कांग्रेस का और आज भाजपा का, लोग दे रहे हैं, देख रहे हैं, इतना इर्रेस्पॉन्सिबिलिटी एक बयान के ऊपर, वो भी राहुल गांधी के बयान के ऊपर आप बोलते हैं उसका कोई वैल्यू ही नहीं है। मैं यही बोलना चाह रहा हूं, आपका फायदा या बीजेपी का फायदा, ये तमाशा बंद कर दीजिए। देश के लिए जो फायदा होगा उसके लिए या नरेंद्र मोदी जी या कांग्रेस पार्टी देखना चाहिए। ये दोनों के जो एक ऑल्टरनेटिव हम लोग बनाना चाहते हैं, देश में एक प्रत्याम्नाय रूप में एक विकास और जो संक्षेप का एजेंडा है उसको लेके हम लोग सामना जाते हैं।
ठीक है जी, मैं एक सवाल आलोक वत्स से पूछना चाहता हूं और फिर आपके पास आऊंगा। आलोक जी, आप मुझे ये बताइए कि ये कहना कि राहुल गांधी माफी मांगे, माफी मांगे, माफी मांगे तभी वो बोले, उन्होंने देश की बेइज्जती कर दी, ये सब करके आपको नहीं लगता है कि आप ही राहुल गांधी को और विपक्ष की आवाज को और ज्यादा तूल दे रहे हैं? इतना ज्यादा एम्पलीफाई तो आप ही कर दे रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है जब पक्ष होगा तो उसका एक विपक्ष होगा, एक्शन और रिएक्शन होगा, वो और ज्यादा अपनी बात को प्रचारित और प्रसारित करेंगे, घूम घूम के करेंगे। तो आप तो उनका काम आसान कर रहे हैं।
देखिए वो कुछ देखिए वो कुछ भी घूम घूम के करें, राजनीति में अगर किसी आदमी को हल्केपन में ले लेते हैं लोग तो उसकी विश्वसनीयता खत्म हो जाती है। आज की डेट डेट में ये सच्चाई है, जड़वत सच्चाई है कि राहुल गांधी जी को लोग बहुत हल्के में लेते हैं।
बीजेपी छोड़ के आप बहुत सीरियसली लेते हैं, पांच दिन के लिए संसद ठप कर दें, इतना सीरियस।
नहीं, बीजेपी बीजेपी तो अपने संकेत भाई, बीजेपी तो अपने हर अपोजिशन को बहुत सीरियसली लेती है, कोई भी हो।
हाँ। हाँ,
भारत जोड़ो यात्रा के बाद हो या राहुल जी के बोलने के बाद चार चार जो बेरोजगार मंत्री आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ती है, संसद को स्टॉल करना पड़ा, फिर भी बोलते हैं कि ये तो मजबूत नहीं है।
प्रकट होते हैं।
तो ये तो यही बताए, अगर वो नहीं थे, सांसद हैं, आपको लगता है कि उन्होंने कहा तो संसद को क्यों रोकना पड़ा आपको? यही तो आपकी मजबूरी है, क्योंकि आपको मालूम है कि राहुल जी ने सवाल उठाए जेपीसी के मुद्दे पे, अगर वो मुद्दे पर जनता का ध्यान चला गया, संसद में डिस्कस हो गया, तो आपकी असलियत खुल जाएगी। तो कहीं ना कहीं भाजपा की मजबूरी मैं समझ रहा हूं, दे आर इनसिक्योर, उनको मालूम है कि अगर उनकी पोटली खुल गई, हकीकत बाहर आ जाएगी तो देश की जनता उनकी असलियत समझ जाएगी।
ठीक, ठीक है, हाँ हाँ जी, चलिए ठीक है। भाटी जी,
देखिए, किसी भी हेल्दी डेमोक्रेसी में विपक्ष एक बहुत बड़ी भूमिका रहती है और आप विपक्ष को जैसे नकार रहे हैं, ये आप डेमोक्रेसी का मजाक उड़ा रहे हैं। यही तो विपक्ष कह रहा है जो आप सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, यही तो विपक्ष कह रहा है कि आप डेमोक्रेसी में मान ही नहीं रहे विपक्ष को। आप विपक्ष एक बहुत बड़ी ताकत होती है, विपक्ष भी तो लोगों के मुद्दे उठाता है। इन्होंने कुटुंब की बात करी, कुटुंब में अगर कोई बच्चा भाजपा जैसा बच्चा नालायक निकल जाए तो क्या कुटुंब वाले वो बात दूसरों से ना करें, देश मतलब अपने घर परिवार बाहर के लोगों से नहीं करें, तो वो कहाँ कहेंगे?
हम्म हम्म
तो उसके बाद वो बच्चा ये कहे कि मेरी बात बाहर क्यों कह दी गई।
हम्म
तो आप ये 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 वही उदाहरण है भाजपा भाजपा का भी कि आपने आप
हाँ हाँ। वसुधैव कुटुंबकम में अगर पूरा विश्व एक परिवार है तो उसमें परिवार के सब अंश को हर किसी से बात करने का हक है। आप ये कहना चाह रहे हैं जो मुझे समझ में आ रहा है। चलिए ठीक है।
पूरा पूरा विदेश में जाके ढोल पीटिए अपने बारे में।
<laughs> अपने बारे में नहीं, भाजपा के बारे में।
हाँ भा, भाजपा के बारे में पीटिए, बताइए कि
बिल्कुल देश को बर्बाद थोड़ी करने देंगे आपको।
चलिए
अरे ये कहते हैं कि
न्यायतंत्र भी बुरा,
नहीं ना,
विपक्ष को मुद्दा
लोकतंत्र भी बुरा,
बुला बु,
उठाना चाहिए।
अर्थतंत्र भी बुरा,
संकेत जी,
बुला, बुला के लाइए।
कोई गुस्सा नहीं है,
भारतीय जनता पार्टी
आपको
ए, एक एक करके,
या प्रधान
कोई
एक एक,
आपके राहुल गांधी
गुस्सा नहीं है,
संकेत जी,
जी ने तो बोला ही
ये
प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जी
है, please come and look
ए, ए, एक एक करके,
हमेशा कहते हैं,
after this.
हाँ हाँ
संकेत जी, प्रधानमंत्री जी सदैव कहते हैं कि हम चाहते हैं कि एक मजबूत विपक्ष हो।
हम्म
कैसे होगा?
चाहते हैं, होने नहीं देंगे,
अरे चाहते हैं, मौका दे रहे हैं सर,
हाँ
सिर्फ चाहते हैं।
आप लोग आप कर नहीं पा रहे।
कहाँ चाहते हैं उनको होने नहीं
हाँ
अरे
देंगे,
हाँ हाँ
भाई अपने भी तो कृत्य देखिए, कांग्रेस जहां जहां पे है संकेत जी, वो हर पार्टी की जो क्षेत्रीय दल है उनका बी पार्टी बन के या तो रह गई
बोलने नहीं देंगे, संसद में नहीं बोलने देंगे, चाहते हैं पर होने नहीं देंगे, जेपीसी नहीं होने देंगे, हम करने नहीं देंगे,
हम्म
या तो उनके
बस
चलिए
पीछे चली गई।
सिर्फ हमारा इंटेंशन है,
वक्त खत्म हो रहा है। लास्ट में अग्निहोत्री जी
कतई कहीं से भी कहीं
बाकी हम कुछ नहीं करने देंगे,
दस सेकंड प्लीज।
से भी ऐसा देखिए
हाँ नहीं, आपकी
कुछ नहीं होने देंगे।
2000।
आपकी बात मैं समझ गया, वक्त खत्म हो। हाँ अग्निहोत्री जी, हाँ
नहीं देखिए, ये जो मुद्दा है ये मुझे लगता है ये बड़ी तगड़ी रणनीति है, सुनियोजित राहुल, हाँ सरकार की,
हाँ हाँ सुनियोजित अच्छा,
बिल्कुल।
कि राहुल गांधी से माफी मांगने पर इसलिए अड़ गई कि भाई उधर वो जेपीसी पर विपक्ष अड़ा हुआ है, कांग्रेस अड़ी हुई है, तो भाई तुम अपनी मांग छोड़ दो, अपनी मांग छोड़ दें, तुम जेपीसी छोड़ दो, हम राहुल गांधी की माफी भी छोड़ दें, यहां पर आकर के कंप्रोमाइज कर लो।
हम्म हम्म हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये एक रास्ता निकालने का तरीका हो सकता है।
अब वो तो कैसे होगा, वो तो वो तो कैसे होगा।
ये तो सेशन खराब करना है उनको, और कुछ नहीं, वो तो होना नहीं है, उनको सेशन खराब करना है।
चलिए अब ये देखना है मंडे जब आएगा तब हम इसी तरीके का हंगामा देखेंगे संसद में, या फिर तब तक कुछ हस्तक्षेप होगा और कुछ बात सुधरेगी या बेहतर होगी या और बिगड़ जाएगी, और किसको कितना फायदा हो रहा है इसका एक अनुमान और आकलन आप लोग भी कीजिए। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, मुकाबला जारी रहेगा।
मामला ऐसे मोड़ में पहुंच गया है कि जहां फंस गया मामला। फंस कैसे गया? जो कल जब राहुल गांधी आए और जाके उन्होंने स्पीकर से कहा कि चूंकि मेरे खिलाफ चार मंत्रियों ने मुझ पर आरोप लगाया है सदन के अंदर, तो मुझे राइट टू रिप्लाई है एमपी के तौर पर, मुझे बोलने देना चाहिए, मुझे बोलने देने का मौका दीजिए। तो स्पीकर मुस्कुराए, जैसा कि राहुल जी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। अब स्थिति यह है कि अगर राहुल गांधी को बोलने दिया गया तो वो सारी बातें वो फिर कहेंगे हाउस के पटल पर जो पहले कह चुके हैं, चाहे अडानी का मामला हो, चाहे वो लंदन में जो बोले हैं डेमोक्रेसी को लेकर के, और फिर वो शायद मोदी जी के पुराने भाषण की भी चर्चा करें जिनकी चर्चा मीडिया में होती रही है जो विदेश में, तो वो एक रिकॉर्ड पे आएगा, कांग्रेस उसको मुद्दा बनाएगी। अगर नहीं बोलने दिया तो राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी ये कहेगी देखिए हम तो कह ही रहे थे कि हमारी आवाज दबाई जा रही, विपक्ष की आवाज दबाई जा रही।
देश में जाके राहुल गांधी को बोलना चाहिए था या नहीं? समाजवादी पार्टी की क्या राय है?
बिल्कुल स्वतंत्रता है, बीजेपी के हिसाब से शायद ना हो स्वतंत्रता। देखिए, अगर यही लॉजिक से हम चलें कि उन्होंने विदेश में बोला, तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने विदेश में जाके क्या बोला कि मैं कैसे देश में, लानत भरे शब्दों में, मैं कैसे देश में पैदा हो गया, मैं कैसे लोगों में हो गया। तो आप देखिए, इसका मतलब जो कुर्बानी हमारे शहीदों ने दी वो लानत, वो उन्हें लानत दे रहे थे, वो उस देश की बात कर रहे थे जिसमें भगवान राम, भगवान कृष्ण पैदा हुए, उस देश को लानत दे रहे थे। उन सबसे पहले तो माफी प्रधानमंत्री मांग ले।